एक पहले वीडियो में हमने टिंकरकैड में DC motor का सर्किट बनाया था। इस वीडियो में हम ये सर्किट असली मोटर के साथ बनाते हैं। हमने यहाँ एक DC motor को लकड़ी के ब्लॉक पर लगाया है और मोटर के दो टर्मिनल्स को तारों से दो किलो से जोड़ा है। साथ ही हमने मोटर से एक प्रोपेलर जोड़ा है ताकि हम मोटर की रोटेशन देख सकें। इस सर्किट में बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को मोटर के किसी एक टर्मिनल से कनेक्ट करें और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को मोटर के दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट करें। मोटर घूमने लगती है। ध्यान दें कि जिस तरह से पॉजिटिव और नेगेटिव बैटरी टर्मिनल अभी मोटर से जुड़े हैं, मोटर काउंटर क्लॉकवाइज दिशा में घूम रही है। यदि हम पोलैरिटी को बदलते हैं, यानी हम मोटर से जुड़ी बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स को पलटते हैं, तो मोटर क्लॉकवाइज दिशा में घूमने लगती है। यह DC motor की एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है। केवल पोलैरिटी को बदलकर हम रोटेशन की दिशा को क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज बदल सकते हैं। याद रखें, हमारा उद्देश्य है एक टॉय कार बनाना। इस टॉय कार में हम दो DC motor लगाएँगे। ये मोटर वैसी ही है जैसी DC motor आपने अभी देखी। फर्क बस इतना है कि इन मोटरों के अंदर गियर लगे हैं। गियर की वजह से ये मोटर ज्यादा लोड ले पाती है, जैसे कार की चेसिस, बैटरी पैक और अन्य कंपोनेंट्स का वेट। आपके लिए एक प्रश्न है, दो मोटर्स के साथ हम इस टॉय कार को आगे और पीछे कैसे चला सकते हैं? थोड़ा सोचिए। जब तक आप सोच रहे हैं, एक छोटी इंस्पायरिंग कहानी सुनते हैं। हाय, मैं माइकल फैराडे हूँ। 1821 में मैंने जो DC motor आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका पूर्वज बनाया था। मैंने परमानेंट मैग्नेट और इलेक्ट्रिक करंट का उपयोग करके सफलतापूर्वक रोटेशन मूवमेंट उत्पन्न किया। मैंने कई और बहुत महत्वपूर्ण खोज भी की। मेरा जन्म इंग्लैंड में एक गरीब परिवार में हुआ था। मुझे बहुत कम औपचारिक शिक्षा मिली, लेकिन मैं सीखने के लिए बचपन से बहुत उत्सुक था। चौदह साल की उम्र में मैंने लंदन में एक किताब की बाइंडिंग की दुकान में काम करना शुरू किया। यहाँ मैंने किताबों को न सिर्फ बाइंड किया, मैंने उन्हें पढ़ा भी। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका में मेरा बिजली से परिचय हुआ। मेरा मानना है कि परिस्थितियाँ कैसी भी हो, सीखने के लिए हमेशा आतुर रहना चाहिए।
क्या आपने पता लगाया कि टॉय कार को हम कैसे आगे और पीछे चला सकते हैं? हम जानते हैं कि DC motor की पोलैरिटी को बदलने से मोटर क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज घूमती है। हम इस प्रॉपर्टी का उपयोग अपनी टॉय कार को आगे और पीछे ले जाने के लिए कर सकते हैं। यहाँ हमारे पास एक DC motor है, जिसमें एक पहिया लगा हुआ है। कल्पना कीजिए कि यह मोटर हमारी टॉय कार से जुड़ी है। तो हमारी टॉय कार में दो मोटर हैं, जिनमें पहिए लगे हुए हैं। इस मोटर को बैटरी से कनेक्ट करते हैं। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को मोटर के लाल तार से जोड़ते हैं और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को मोटर के काले तार से जोड़ते हैं। मोटर से जुड़ा पहिया घूमने लगता है। कल्पना कीजिए, अगर मोटर कार में यहाँ लगी है तो कार reverse जा रही है। अब पोलैरिटी को पलटते हैं। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को मोटर के काले तार से और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को मोटर के लाल तार से कनेक्ट करें। मोटर अब दूसरी दिशा में घूम रही है और हमारी कार अब forward जा रही है। रिव्यू करते हैं कि हमने अब तक क्या सीखा। अपनी टॉय कार को चलाने के लिए हमें दो हॉबी गियर मोटर्स को एक बैटरी पैक से जोड़ना है और कार को forward या reverse ले जाने के लिए हमें मोटर्स की पोलैरिटी को पलटना है। यहाँ हमारे पास एक टॉय कार है जिसमें दो गियर मोटर और एक बैटरी पैक लगा है। यहाँ हम बनी बनाई चेसी इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बजाय आप हॉट ग्लू से इन मोटरों को एक मोटे कार्डबोर्ड या लकड़ी के टुकड़े से भी जोड़ सकते हैं। हमारे बैटरी पैक से एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव तार जुड़ा है। फिर हमारे पास पहली मोटर के दो तार हैं, एक काला, एक लाल। और दूसरी मोटर के भी दो तार हैं, एक काला, एक लाल। सर्किट बहुत सरल है। हमें सारे लाल तारों को एक साथ और सारे काले तारों को एक साथ जोड़ना है। दोनों मोटर अब बैटरी पैक से कनेक्ट हो जाएँगी और रोटेट करने लगेंगी। तारों को कनेक्ट करने के लिए आप इन्हें एक साथ ट्विस्ट कर सकते हैं, मगर हम इन्हें थोड़ा एलिगेंटली कनेक्ट करेंगे। एक मिनी ब्रेडबोर्ड लगाकर। ब्रेडबोर्ड की उल्टी तरफ मेटल की पट्टियाँ लगी होती हैं। प्रत्येक पट्टी सामने की तरफ छेदों की एक पंक्ति को आपस में जोड़ती है। ब्रेडबोर्ड के मध्य भाग को गटर कहते हैं। गटर के दूसरी तरफ और छेद हैं। ये भी मेटल की पट्टियों से आपस में जुड़े हुए हैं। ब्रेडबोर्ड में कनेक्शन बनाने के लिए बैटरी के नेगेटिव तार को किसी एक छेद में डाल दें। अब इस लाइन के बाकी चार छेद नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ गए हैं। किसी एक मोटर का काला तार लें और इसे इस लाइन के बाकी किसी भी एक छेद में डाल दें। इसी तरह दूसरी मोटर से काला तार लें और इसे भी इसी लाइन में जोड़ दें। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के लिए भी ऐसा ही करें। पॉजिटिव तार को एक अलग लाइन में लगाएँ और मोटर के लाल तारों को इसी लाइन से कनेक्ट करें।
दोनों मोटर घूमने लगती हैं। ये कार सीधी नहीं जाएगी क्योंकि एक मोटर दूसरी मोटर से ज़्यादा तेज घूम रही है। कार को बिल्कुल सीधा जाने के लिए दोनों मोटर्स को सेम स्पीड से रोटेट करना चाहिए। अपनी टॉय कार को फ्लोर पर टेस्ट करते हैं। कार की दिशा को नोट करें। कार को उल्टी दिशा में ले जाने के लिए, जैसा कि हमने सीखा, हमें मोटर्स की पोलैरिटी को बदलना है। बैटरी के लाल यानी पॉजिटिव तार को बाहर निकालें और इसे ब्रेडबोर्ड पर जहाँ बैटरी का काला तार लगा है, वहाँ लगा दें। अब दोनों मोटर्स के काले तार बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़े हैं। बैटरी के नेगेटिव तार को वहाँ लगाएँ जहाँ पहले पॉजिटिव तार लगा था। अब हमने मोटर्स की पोलैरिटी को पलट दिया है। कार को दोबारा टेस्ट करते हैं। कार की दिशा अब बदल गई है। आपने सीख लिया एक टॉय कार को कैसे forward और reverse चलाते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस! क्या आपको लगता है कि हम मोटर्स की पोलैरिटी को स्विच लगाकर पलट सकते हैं? कैसे हम अपनी कार को लेफ्ट या राइट टर्न कर सकते हैं? इन सवालों का जवाब अगले वीडियो में देखेंगे। जल्द ही फिर मिलेंगे।